जी हाँ, अग मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की एकादशी को मोक्षदा एकादशी कहते हैं। यह तेईस दिसंबर को है और यह मोक्षदा एकादशी का जो व्रत करते हैं वह मोक्ष को देने वाली है। वैखानस नाम के राजा ने स्वप्न में जो है अपने पितरों को जो है नरकों में पड़े हुए देखा और ब्राह्मणों से पूछा तो ब्राह्मणों ने कहा पास में ही एक पर्वत मुनि हैं, उनके पास जाकर के पूछो। राजा वैखानस पर्वत मुनि के पास पहुंचे, उनके चरण में प्रणाम किया बड़े आदर से। महात्मा जी ने पूछा, राजन आने का कारण सुनाओ। और वैखानस नाम के राजा ने कहा, हे महात्मा जी, मेरे पितर मैं स्वप्न में देखा हूँ नरकों में पड़े हुए हैं। ऐसा सुनकर पर्वत मुनि ने कहा, हे राजन, तुम जो है मार्गशीर्ष, जिसको हम अगहन कहते हैं, शुक्ल पक्ष की एकादशी का व्रत करो और व्रत करके उसका पुण्य अपने पितरों को प्रदान करो, जिससे वे मोक्ष को प्राप्त हो जाएंगे नरकों से। इस प्रकार सुनकर के वैखानस नाम के राजा ने सुंदर मोक्षदा एकादशी का व्रत किया और उस पुण्य को अपने पितरों के लिए दिया, जिस पुण्य के प्रभाव से उसके पितृगण सब भगवत धाम को प्राप्त हो गए। जी हाँ, मोक्षदा एकादशी का जो व्रत करते हैं उनके तो समस्त पाप नष्ट ही हो जाते हैं, मन वाणी कर्म से किए गए, और उनके पितृगण मोक्ष को प्राप्त करते हैं। इसमें सुंदर बड़े प्रेम से भगवान नारायण की पूजा का विशेष विधान है। यथाशक्ति भगवान नारायण की विधिवत जो है सुंदर पूजा करे और सुंदर व्रत करे, जिस व्रत के प्रभाव से उसके समस्त पाप नष्ट होकर के समस्त सांसारिक सुखों को प्राप्त करते हुए वह स्वयं और उसके पितृगण सब मोक्ष को प्राप्त हो जाएंगे। यदि कहीं भी किसी भी योनि में पड़े हुए हैं, नरकों में पड़े हुए हैं, उन पुण्यों के प्रभाव से उनके पितरों को जो है सुंदर श्रेष्ठ गति प्राप्त होगी और उसे स्वयं मोक्ष की प्राप्ति होगी। कामनाओं को पूर्ण करते हुए संसार से जाने पर वह भगवत धाम को प्राप्त करेगा। यही इसी एकादशी का विशेष महात्म्य है।